किसान भाइयों, मैं परसों जयसिंहपुर नंगला चंद्रहास जी के गाँव में गया था और मैंने उनकी दो वीडियो बनाकर डाली है। एक तो जो मेरा नाम का चैनल है सोमवीर सिंह पूनिया, उसमें टाइटल है पचास लाख के कृषि यंत्र। भाइयों, उनके पास सारे कृषि यंत्र हैं, ए टू जेड सब। दूसरी बात उनसे खास जानकार जानने को मिली, वे गन्ने का बीज भी दे देते हैं और उनका रवैया यह है दस बीस किलो के तो वे पैसे नहीं मांगते। कुछ मेरे किसान भाई पाँच रुपये आँख दे रहे हैं, कोई दस रुपये दे रहे हैं। वो कहते हैं भाई हमें तो जो मील का रेट है वही रेट। बता रहे थे एक किसान ने एक कुंटल बीज लिया और उन्होंने दो सौ रुपये, दो हज़ार रुपये पकड़ा दिए। तो उन्होंने कहा ये क्या? उन्होंने कहा जी बीज का रेट है, हमें तो ऐसे ही बताया। उन्होंने कहा ना, मात्र पाँच सौ रुपये रखे उन्होंने और वो बीज दे दिया, पंद्रह सौ रुपये वापस लौटा दिए। देखो ये होती है इंसानियत। अब किसान ही किसान को ठगेगा तो फिर क्या होगा। मुझे बहुत अच्छी बात लगी, उन्होंने मुझसे बताया ये बात। ये बात वीडियो से अलग हुई, पहले हम बैठे बात कर रहे थे, चाय वाय पी रहे थे। दूसरा उन्होंने बताया कि अगर कृषि यंत्र आपके पास नहीं है तो ट्रंच विधि का गन्ना ना बो, क्योंकि ट्रंच विधि का गन्ना अगर बांधना पड़ गया तो फिर वो ट्रंच विधि का क्या रह गया। इससे तो सादा बोलो, यंत्र अपने पास हों या किराए के मिल जाएँ तो ही बोवें। दूसरा, अगर पावर टीलर से आप खेती कर रहे हो तो पावर टीलर जो है हमने भी आजमाया, बढ़िया काम करता है। दो की जगह तीन बार जोत लो, चार बार जोत लो। फिर गन्ने की चौड़ाई जो है पाँच फुट मत रखो, उसे एक फुट घटा दो, या तो छत्तीस इंच कर लो या बयालीस कर लो या अड़तालीस कर लो, मतलब एक फुट घटा दो, क्योंकि जो मिट्टी उसने चढ़ाई बहुत ज़ोर लगा के तो वो इसके नीचे नहीं गिर पाई, ये साइड में मेंढड़ बंद गई, मतलब ये लगा लो कि एक फुट पीछे रहेगी, ये पाँच फुट है। बढ़िया तो वो तीन फुट या छत्तीस इंच पर ही काम करेगा। छत्तीस इंच पे तो वो बहुत बढ़िया मिट्टी चढ़ा देगा दोनों तरफ से, गहराई से बोलो और छत्तीस इंच कर लो, क्योंकि पाँच फुट उसके लिए भारी है, फिर बड़ा यंत्र लेना पड़ेगा उससे भी। या फिर अगर ट्रैक्टर आपको लेना है छोटा तो भाई ये पाँच फुट से कम में मज़ा नहीं, साठ इंच से कम है, क्योंकि फिर वो बढ़ नहीं पाता उसमें।
एक और ख़ास मतलब ख़ास जानकारी मिली। देखो ये दूसरे के पास जाने से मिलती है, आप हमारे यहाँ आएँगे, हम आपके यहाँ जाएँगे, जब भी तो हमें कुछ सीखने को मिलेगा। हमने जो गन्ना बोया था, एक धोरे से एक आँख का बोया। उन्होंने बताया, एक आँख बो, आठ इंच की छः इंच की जगह छोड़ दो। तो उसमें गन्ना ब्यात भी करता है और गन्ने में फुलावट आती है, मोटा होता है। अब जैसे हमने ये बाँध दिया तो बंधने के बाद में भिच गया इसमें गन्ना, वो मोटा नहीं हो पाएगा जो होना चाहिए। फ़र्क पड़ता है इस बात का। पत्ती भी कह रहे उतारने का कोई लाभ तो है, लेकिन कोई खास ज़रूरी नहीं है, उन्होंने किसी भी खेत की पत्ती नहीं उतार रखी। और भाइयों, एक वो रूट मैनेजर क्या बोल रहे हैं, वो जब बरमा सा चला है, पंखे की तरह घूमता है, वो भी होना बहुत ज़रूरी है। उसमें कई तरह की क्वालिटी हैं, जो उनका लोकल था वो तो ख़राब हो गया, उन्होंने फिर पैंसठ हज़ार रुपये का नया लिया, जिसका ब्लेड भी बारह से चौदह हज़ार रुपये का पड़ता है। वो बहुत ज़रूरी है। वो जो है यहाँ तक मतलब जब हम इसे पेडी मतलब गन्ने को काट लेंगे तो ये जो खाई बंध रही है दोनों तरफ़ को, <clears throat> वो इसका लेवल बना देगा, बड़े ट्रैक्टर से चलेगा वो और खूड़ को काटता चला जाएगा, उससे बहुत ज़्यादा जमा होता है। और जो उसमें एक का कोड़ी का मेढा हो रहा और फिर जुताई उताई करके खाद वाद डाल कर उन्होंने मिट्टी चढ़ा दी। दूसरा उन्होंने बताया कि ज़्यादा ओवर लागत मत लगाओ। पुष्पेंद्र मसूरी ने ओवर लागत लगा दी बेहिसाब <clears throat> और गन्ना इतना बढ़ गया, एक वो यारा का प्रोडक्ट लगा दिया ज़्यादा ओवर बढ़ गया तो वो बांधना पड़ा, मट्टी चढ़ाने के बावजूद भी घना बढ़ गया। तीन तीन बार बंधवा दिया उन्होंने, मेड़ लगवा रखी कई खेतों की। तो ज़्यादा बड़े में भी कोई लाभ नहीं है, उतना ही खर्चा हम उतना गन्ना बढ़ा रहे हैं, उतना ही लेबर ले रही है। देखो नब्बे सौ का एवरेज आ जाए गन्ने का टोटल रकबे का, कम लागत में इससे बढ़िया नहीं मानता। चंद्रहास जी ने बताया कि हमारा सौ का औसत आ जाता है बोर्ड का, पेडी का, और वे जून के बाद में उसमें खाद नहीं डालते। उनका ऐसा ही गन्ना खड़ा था, लेकिन चौड़ाए जाते थे क्योंकि पत्ती वत्ती दोनों में फैली थी उनकी। उन्होंने एक बात मैंने उनसे पूछा, मैं कहा भाई जैसे मिट्टी में दब गया, नीचे दब रहा, फिर हमने मिट्टी में दाब दिया तो ढाई तीन फुट हमारा गन्ना दब गया तो ये तो नुकसान रहा। उनको नुकसान नहीं रहा। और एक गन्ने की छः सात आँख दबती हैं, मान लिया हम सादी विधि से बोते हैं, <clears throat> एक आँख दबती है, फिर मिट्टी छिटकी दो, तो ये यहाँ तक ही जड़ फैलती है। और उनकी अगर यहाँ लो दब गया तो ये छः सात आँख तक जो मिट्टी आ जाती है तो नीचे से ऊपर तक जड़ें फैलती हैं और वो चारों तरफ से भोजन लेता है और उसी हिसाब से उसकी दुगनी लंबाई बढ़ती है।
अब जैसे हमने ये मिट्टी चढ़ाई, उन्होंने बताया इसमें खाद डालने की ज़रूरत नहीं है। मिट्टी जैसी बारिश पड़ेगी या धीरे धीरे ये नमी लेती रहेगी, इसमें जड़ जमनी शुरू हो जाएँगी। जैसी ऊपर की जड़ जमेगी तो ये भोजन लेगी तो ऑटोमेटिक गन्ना पड़ेगा। क्योंकि जो ज़मीन में खाद पड़ा है, खतीली ज़मीन है, खतीली मट्टी है तो ये सारी इसकी जड़ में जाएगी। क्योंकि पाँच बीच में ढाई फुट लो सूत नहीं आते इसके जड़ें। ये हमने इस पर पलट दी तो यो इसे सोख लेगा इसकी ताकत को और एकदम इस पर असर आएगा बढ़ने का। भाइयों, हमने जून में इसमें खाद लगाया था, उसके बाद में नहीं लगाया। सिर्फ़ बंधवाना तो पड़ा, वो भी ऐसे इसलिए कि हमारे पास यंत्र नहीं थे। पावर टिलर बढ़िया चीज़ है, मैं बुराई नहीं कर रहा, लेकिन वो उसके हिसाब से चौड़ाई ज़्यादा होगी इसकी। हमें भरोसा था लेबर मिल जाएगी, लेबर हमें मिल नहीं पाई तो इसलिए प्रॉब्लम आई। अब सितंबर के लास्ट में हमें मिला है ठेकेदार। अब भैया वो मंडरा बेचारा चढ़ा रहा है, हम चढ़वा रहे हैं मिट्टी, कोई बात नहीं, चढ़वाएँगे दोनों खेतों में। तो अब ये आगे और बांधने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि मिट्टी से दब गया और एक बार बंद गया, ये ऑटोमेटिक चलता रहेगा ऊपर को। अगर हमारा कम लागत में नब्बे का भी औसत आ गया, मैं यूँ कहूँ पिचासी का भी आ गया, क्योंकि हमारा टोटल गन्ने का एवरेज अस्सी बयासी आता है पूरी सप्लाई। बहुत मेहनत करके तीन तीन चार चार बार बंद भाग के सब कुछ खर्च, खर्चा मतलब सब उसी में ही है, बयासी पिचासी लगा लो आप टोटल बीज भी सब लगा के, तो पिचासी कुंटल में सारा खर्चा उसमें जुड़ता है। इसमें भी अगर पिचासी का आ गया तो मान लो आधा तो बीज बच गया, मान लिया पंद्रह सौ का बीज बच गया, पंद्रह सौ की बंधाई बच गई, तो तीन हज़ार रुपये बीघा का मतलब यो है कि दस कुंटल हमारी और पैदावार बढ़ गई उसके हिसाब से, क्योंकि खाद भी पड़ता है उसमें। हम पेडी में शादी में अब डालना, बालकों ने बढ़ गए अंदर खाद, कल बबलू डाल रहा था, मजबूरी है क्योंकि वो ईख कई बार बंद गई, उलट पुलट होगी, रंग पेड़ा पड़ गया तो उसमें डालना पड़ रहा। इसमें हम बढ़े नहीं बिल्कुल भी, क्योंकि खेत में जान भी है और दूसरा इसकी हमने जुताई बहुत करी थी खेत की, बट्टी पलटी पत्ती जोती, तो देखो जुताई का और वैसा गुण तो लगता ही है भाइयों, कहीं घास नहीं है, बेल नहीं है फालतू। हम मान लिया हम इसमें अभी धक्का पेल रखे हैं खाद की, तो बताओ क्या फ़ायदा रहेगा। गन्ना स्वस्थ है, लंबा बढ़ रहा है, और अभी तो ये चलेगा फरवरी लास्ट में गिरेंगे, फरवरी के बाद ही मार्च में इसमें लगा लगेगा, अक्टूबर नवंबर दिसंबर जनवरी फरवरी मार्च, मतलब ये आधा इसका भी सीजन हुआ समय, आधा समय भी और होगा। तो बताइए ये कहाँ जाएगा।
ज़्यादा ओवर लागत लगाने का फ़ायदा कुछ नहीं है। तो एक तजुर्बा करना, अगर हमें ये लगा कि ये नब्बे का एवरेज दे रहा और उससे लागत बचा के तो समझ लो बीस कुंटल प्रति बीघा हमारी लागत बढ़ गई, क्योंकि खर्चा बचा और बीज बचा। तो बीस कुंटल का मतलब है, अगर हम छोटे किसान हैं, हमने दो हेक्टर भी गन्ना बोया तो ये लगा लो जी, पाँच सौ कुंटल बन गया। तो डेढ़ पौने दो लाख रुपए की हमें बचत हुई, हमारा खर्चा बचा। दो हेक्टर के किसान का मैं औसत बता रहा हूँ। तो फिर हम धीरे धीरे कृषि यंत्र भी ले सकते हैं। तो ये तो फिर हमारा हमेशा ही बचता रहेगा। इसमें हम अगली बार और तजुर्बा करेंगे। कुछ खूड़ हमें बोने हैं खड़े। डेढ़ डेढ़ फुट पर आँख बोनी है, जैसे अवतार सिंह बोल रहे हैं। उन्होंने बताया, उनका प्रयोग है, कोई झूठ तो बोल नहीं रहे। क्योंकि हमने इसमें एक धोरे से बीज घेर दिया मिला मिला के, और वो ज़्यादा हो गया। गन्ने को फूलने का भी मौका देना चाहिए, बढ़ने का। अब देखो ज़ोर से तो पड़ रहा है, एक अंडा दब गया, एक का फुट तो अब दब गया, मट्टी चढ़ गया। लेकिन नहीं, चंद्रहास का ये कहना घबराने की बात नहीं, उससे ज़्यादा ऊपर बढ़ेगा ये। क्योंकि ये जो मिट्टी पड़ी है ना खतीली, मैं एक बार दोबारा और अपनी बात रिपीट कर रहा हूँ। ये जो खोद के मिट्टी डाली गई भाई साहब, ये सारी मिट्टी धीरे धीरे इसकी जड़ें बनेंगी और जड़ बन के पेड़ मज़बूत होगा, भोजन मिलेगा और ये उतना ही ऊपर बढ़ेगा। चलो पहले साल तजुर्बा करने में भाइयों बुराई कुछ नहीं है। तो भाइयों आज की वीडियो में इतनी काफ़ी है, आपको कैसी लगी ज़रूर बताना। और वीडियो है kisan ki soch पे, चंद्रहास जयसिंहपुर के नाम से वीडियो पड़ी है, कल डाली मैंने, उसको आप देख लें। कुलानंद जो उनका बेटा है वो फोटो में आ रहा है, उसको देखें, उनको समझें, उनका गन्ना देखें। पेडी पौधा कहीं भी बंधा हुआ नहीं है और बहुत मोटा गन्ना है, बहुत तकड़ा खड़ा है। जाकर एक सीख मिली, सौ बीघे गन्ना बताया उन्होंने, पेडी और पौधा कोई भी खेत बंधा हुआ नहीं है। तो सौ बीघे का लगा लो, सौ बीघे में अगर वे गन्ना बंधवाते तो कितना खर्चा आता भाई। एक बार का तो रुकता नहीं, दो बार तीन बार मेल तो तीन पंद्रह, तो डेढ़ लाख का बचत हुई। तो भाई ये बुराई कुछ नहीं है, आप एक बार वीडियो देख लें, चंद्रहास जी के यहाँ जा भी सकते हो जयसिंहपुर में। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही काफ़ी है, नमस्कार। कुछ बातें रह गई हों तो अगली वीडियो में पूरी करूँगा।